इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं गोल्डी मसाले।
नमस्कार, आज के मुद्दे में आपका स्वागत है। मैं हूं आरिश अजहर आपके साथ। एक महंत जिसका पूरे देश में अपनी एक अलग छवि थी, एक अलग रुतबा था। सत्ता किसी की दल की थी, चाहे वो किसी भी सत्ता में बैठे, लेकिन हर किसी का सिर उसके सामने झुकता था। हर कोई उन्हें बहुत सम्मान देता था। वो दूसरों को रास्ता दिखाता, लेकिन वो खुद अपने ही रास्ते में भटक गया। हम बात कर रहे हैं नरेंद्र गिरी जी की, जिन्होंने एक पल में अपनी जीवन लीला ही समाप्त कर ली और इस दुनिया से चले गए। जिंदगी से बहुत दूर, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि उन्होंने ये रास्ता आखिर चुना क्यों? आखिर कौन था जो उन्हें ब्लैकमेल कर रहा था? इसी पर आज हम बात करेंगे आज के मुद्दे में। रिपोर्ट देखिए।
एक महंत कई शिष्य। नरेंद्र गिरी की मौत से उठा पर्दा, क्यों जिंदगी हार गया राह दिखाने वाला। आत्महत्या से पहले नरेंद्र गिरी ने लिखी थी चिट्ठी, आखिर क्यों चुना मौत का रास्ता। ब्लैकमेलिंग ने ली जान। पिछले चौबीस घंटों से अखाड़ा परिषद के महंत नरेंद्र गिरी की मौत एक पहेली बनी हुई है। आखिरकार अब मौत से पर्दा उठता हुआ नजर आ रहा है। सुसाइड नोट से एक बात साबित हो गई है कि आखिरकार नरेंद्र गिरी ने यह कदम क्यों उठाया और किसकी वजह से उठाया। उन्होंने सुसाइड नोट में पूरी कहानी बयां की है। आखिर किसने इतना मजबूर कर दिया कि वो दुनिया से दूर चले गए। जी हां, हम बात कर रहे हैं नरेंद्र गिरी के उस कथित सुसाइड लेटर की जिसमें इसका जिक्र किया गया है। नरेंद्र गिरी का कथित सुसाइड लेटर वायरल हुआ है, जिसमें उन्होंने साफ साफ लिखा है कि वो अपने शिष्य आनंद गिरी की वजह से आत्महत्या कर रहे हैं। साथ में उन्होंने ये भी लेटर में जिक्र किया है कि वो ब्लैकमेलिंग की वजह से अपनी जान दे रहे हैं। मतलब साफ है, उन्होंने लेटर में लिखा है कि उनका शिष्य आनंद गिरी उन्हें बदनाम करने की साजिश रच रहा था। उन्होंने लिखा है कि वो एक लड़की के साथ मेरा वीडियो जारी करने की बात कह रहा था और मुझे लगा आखिरकार मैं किसको सफाई देता फिरूंगा, इससे अच्छा आत्महत्या ही कर लेना है।
ये कुछ अंश हैं लेटर के जो हम आपको बता रहे हैं। हालांकि अभी पूरे मामले की जांच चल रही है और आनंद गिरी को गिरफ्तार कर लिया गया है और उससे गहन पूछताछ चल रही है। सोमवार को जैसे ही लोगों ने नरेंद्र गिरी के आत्महत्या की खबर सुनी, चारों तरफ हाहाकार मच गया। जिसने भी सुना वो दंग रह गया। किसी को इस बात का विश्वास नहीं हो रहा था कि उन्होंने आत्महत्या की होगी। साधु संतों का जमावड़ा उनके आश्रम में लगा हुआ है और लोग दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग कर रहे हैं।
सिटिंग जज, हाई कोर्ट माननीय सिटिंग जज से यहाँ की जांच होनी चाहिए, जिससे कि पूरी की पूरी सच्चाई सामने आए। उन पे सिक्योरिटी थी, वो कई बार कुछ चीज़ों को लेकर के अगर उनके मन में कोई शंका थी, अगर कोई परेशानी थी, अगर उनकी कोई ज़मीन को छीन रहा था या कोई कारण था, कम से कम सिटिंग जज जब इसकी जांच करेंगे तो वो सब सच्चाई बाहर आ जाएगी।
घटना की खबर सुनते ही सी एम योगी आदित्यनाथ नरेंद्र गिरी के आश्रम पहुंचे और उनके पार्थिव शरीर के अंतिम दर्शन किए। साथ ही उन्होंने कहा कि पूरे मामले की जांच चल रही है और दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी।
यहाँ की कल की घटना को लेकर के बहुत सारे साक्ष्य कलेक्ट किए गए हैं। क्योंकि एक वरिष्ठ धर्माचार्य और अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष से जुड़ा हुआ मामला है, उन्हें इस पूरे केस की प्रॉपर्टी का हिस्सा मानते हुए पुलिस की एक टीम जो यहाँ के A D G zone, I ji range और डी आई जी प्रयागराज, ये तीनों और मंडलायुक्त प्रयागराज, ये सभी अधिकारी एक साथ मिलकर के टीम वर्क के साथ इस कार्यक्रम को आगे बढ़ा रहे हैं। और जो भी इसके लिए जिम्मेदार होगा उसको कानून के दायरे में ला करके कड़ी से कड़ी सजा भी दिलाई जाएगी।
अब सवाल यही उठ रहा है कि आखिर आनंद गिरी ने अपने गुरु को बदनाम करने की साजिश किसके इशारे पर रच रहा था और आखिर क्या था उसका मकसद? अगर सुसाइड लेटर में लिखा है कि किसी लड़की के साथ गलत काम करने का वीडियो वायरल करेगा तो आखिर वो लड़की कौन थी? मामला इतने से ही खत्म नहीं हो जाता है। सवाल बहुत हैं और इसके राजदार भी बहुत हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि आत्महत्या के लिए उकसाने में कौन-कौन से नाम सामने आते हैं और किसका नाम दबा दिया जाता है। Bureau report, K News India.
महंत का अंत दुखद। जी हां, हम बात कर रहे हैं अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष रहे महंत स्वामी नरेंद्र गिरी की। नरेंद्र गिरी ने सोमवार को अपने कमरे में पंखे से फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली थी और एक सुसाइड नोट वो छोड़ गए जो हमने आपको दिखाया। लेकिन छोड़े गए सुसाइड नोट ने भी कई सारे सवाल खड़े कर दिए। मसलन आठ पेज के सुसाइड नोट पर अपने ही शिष्य चालीस वर्षीय आनंद गिरी को आत्महत्या का कारण बताया, लेकिन उनके अन्य शिष्यों का कहना है कि नरेंद्र गिरी यदा कदा ही एक दो लाइनें लिख पाते थे, फिर आठ पेज का उन्होंने यह खत कैसे लिख दिया। हालांकि सोमवार को ही हरिद्वार से उन्हें हिरासत में लिया गया और मंगलवार को यूपी पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। आरोपी महंत आनंद इस एक बड़ी साजिश करार दे रहे हैं। कौन है आनंद गिरी और उनका अपने गुरु नरेंद्र गिरी से क्या विवाद था, जरा ये भी हम आपको दिखाते हैं।
आप सबने देखा, मैंने अपने जीवन का सारा समय वहाँ बिताया है। उस मठ को बनाने में, मंदिर की प्रतिष्ठा बनाने में मैंने अपने पूरे जीवन को उसमें लगाया है। मैंने कभी एक रुपए का लाभ वहाँ से नहीं लिया, मैंने किसी प्रकार की लालच की भावना वहाँ से नहीं रखी। केवल मठ को बचाने के लिए जो प्रयास किया, वह प्रयास आज इस रूप में आ गया। इसका मुझे बहुत खेद है।
खुद को घुमंतु योगी बताने वाले आनंद गिरी की पहचान प्रयागराज के संगम किनारे स्थित प्रसिद्ध बड़े हनुमान मंदिर के छोटे महंत के रूप में भी होती है। आनंद गिरी बाघम्बरी गद्दी के महंत, बड़े हनुमान मंदिर के मुख्य पुजारी और अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष रहे महंत नरेंद्र गिरी के शिष्य रहे हैं। आनंद गिरी के बारे में कहा जाता है कि उनका बचपन से ही धर्म की तरफ गहरा झुकाव रहा है। बकौल आनंद गिरी उन्हें बारह साल की उम्र में ईश्वर का संदेश मिला था, जिसके बाद वह आध्यात्मिक मार्ग पर निकल पड़े। आनंद गिरी देश विदेश में जाकर लोगों को योग सिखाते हैं। एक दिन महंत नरेंद्र गिरी हरिद्वार आए हुए थे। यहाँ उनकी मुलाकात आनंद गिरी से हुई। महंत नरेंद्र गिरी जल्द ही आनंद गिरी से प्रभावित हो गए। महंत नरेंद्र गिरी ने आनंद में एक अच्छे शिष्य के सारे गुण देखे। इसके बाद वह आनंद गिरी को अपने साथ प्रयागराज लेकर आ गए। इसके बाद साल दो हज़ार सात में आनंद गिरी निरंजनी अखाड़े से जुड़े और इसी अखाड़े के महंत बने। एक बार महंत आनंद गिरी की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो गई थी। इस फोटो में आनंद गिरी एक प्लेन में बैठे दिखाई दे रहे थे और उनके बगल में एक पेय पदार्थ रखा हुआ है। इस फोटो के साथ किसी ने लिखा था कि यह मंदिर में भक्तों द्वारा चढ़ाए गए पैसे से विदेश यात्रा पर जाते हैं और मदिरा का सेवन करते हैं। हालांकि बाद में आनंद गिरी ने सफाई देते हुए इसे एप्पल का जूस बताया था। इसके अलावा महंत आनंद गिरी को एक बार ऑस्ट्रेलिया के सिडनी शहर में महिलाओं से उनके बेडरूम में मारपीट करने के आरोप में गिरफ्तार किया जा चुका है।
इसके अलावा महंत आनंद गिरी पर दो हज़ार सोलह में नौ वर्ष के दिन रूटी हिल स्थित एक घर में पूजा में हिस्सा लेने के दौरान शयन कक्ष में महिलाओं से मारपीट करने का आरोप भी लग चुका है। आनंद गिरी ने महंत नरेंद्र गिरी पर मठ और हनुमान मंदिर से होने वाली करोड़ों रुपए की आमदनी में हेरफेर समेत कई गंभीर आरोप लगाए थे। आनंद गिरी के व्यवहार से दुखी होकर महंत नरेंद्र गिरी ने उन्हें आश्रम से निष्कासित कर दिया था। इसके बाद जब अखाड़ों ने हस्तक्षेप किया तो आनंद गिरी ने महंत नरेंद्र गिरी के पैरों में गिरकर माफी मांगी थी, लेकिन दोनों के बीच रिश्ता पहले जैसा नहीं रहा था।
क्षमा याचना करता हूँ। मैंने हमेशा कहा है कि गुरु हमेशा भगवान के दर्जे पे होते हैं, उनके बिना मेरा अस्तित्व नहीं है। इसलिए मेरे मेरे द्वारा अज्ञानता में और नादानी बस जो गलतियां हुई उनके लिए क्षमा याचना करता हूँ और अपने बयानों को जितने बयान मैंने दिए उनको वापस देता हूँ। और साथ ही साथ अखाड़े के पंचों के साथ भी अगर मेरे द्वारा कुछ अभद्रता हुई हो तो मैं उनसे भी क्षमा याचना करता हूँ, माफी मांगता हूँ। मैं अपने सारे बयानों को वापस लेते हुए पूज्य गुरुदेव के चरणों को प्रणाम करता हूँ।
बीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को महंत नरेंद्र गिरी का शव उनके कमरे में मिला। शुरुआती जांच में पुलिस ने इसे आत्महत्या का मामला बताया था। महंत नरेंद्र गिरी ने आत्महत्या करने से पहले सुसाइड नोट भी छोड़ा था। इस सुसाइड नोट में महंत नरेंद्र गिरी ने अपने शिष्य आनंद गिरी और कुछ अन्य लोगों को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया था। इस मामले में पुलिस ने आनंद गिरी को गिरफ्तार किया है और मामले की जांच कर रही है। नरेंद्र गिरी की मौत अपने पीछे कई सवाल छोड़ गई है, जिसके जवाब खोजने के लिए पुलिस को खासी मशक्कत करनी पड़ेगी। Special desk, K News India.
तो एक महंत के अंत ने कई सारे सवालों को जन्म दे दिया है और सुसाइड नोट जो सामने आया है, इसे कह रहे हैं उसको लेकर जिसे कह सकते हैं हड़कंप और बवाल मच गया है। कई सारे सवाल एक साथ सामने आ गए कि आखिर वो कौन था जो महंत को ब्लैकमेल कर रहा था। तमाम ऐसे सवाल हैं जो सुसाइड नोट को आप तस्वीरों में भी देख रहे हैं, इसको विस्तार से भी हमने रिपोर्ट के माध्यम से बताया, हमने आनंद गिरी के बारे में भी आपको बताया। लेकिन जो आठ पन्ने का ये सुसाइड नोट है, ये साफ तौर पे इशारा कर रहा है कि बहुत कुछ साजिश रची जा रही थी। कोई था जो महंत नरेंद्र गिरी जी को परेशान कर रहा था, वो कौन था, ये अभी भी सवाल है जिसको लेकर पुलिस जांच कर रही है। तमाम साधु संत एक तरफ हैं जो ये बात कह रहे हैं कि हम इसको आत्महत्या मानने को तैयार नहीं हैं। भाई उन्हें तो लिखना भी नहीं आता, तो वो आठ पन्ने का लेटर कैसे लिख सकते थे। लेकिन इन सब के बीच पुलिस की दलील यह है कि ये आत्महत्या है, लेकिन जो आठ पन्ने का ये लेटर है ये भी तमाम चीजों की तरफ इशारा कर रहा है। इसमें आनंद गिरी का नाम आ रहा है। आनंद गिरी को भी हमने आपको सुनवाया था, जहां पर कई करोड़ की जमीनों की बात चल रही थी। तो क्या ये एक पैसे को लेकर या जमीनी विवाद था या उत्तराधिकारी की बात की जाए तो उसके इर्द गिर्द ये तमाम चीजें ब्लैकमेल की जा रही थी। तो कई ऐसे सवाल हैं जिनको तलाशने की हम कोशिश करेंगे आज के मुद्दे में, और लगातार हम आपको ग्राफिक्स के जरिए भी तमाम तरह की जानकारी देंगे कि अब तक पूरे घटनाक्रम पर किस तरह से गिरफ्तारी हो रही है, तमाम चीजें हो रही है। और हमारे साथ तमाम गेस्ट जुड़ रहे हैं, उनसे आपका तारुफ सबसे पहले सीधे करा दें। वंदना सिंह समाजवादी पार्टी प्रवक्ता इस वक्त हमारे साथ जुड़ गई। वंदना सिंह जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। कुंवर जपेंद्र सिंह बीजेपी प्रवक्ता इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए। कुंवर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और मदन गोपाल दास महाराज महंत कामदगिरी प्रमुख द्वार चित्रकूट से हमारे साथ जुड़ रहे हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और संजय दास उत्तराधिकारी संजय संजय दास जी हमारे साथ थोड़ी देर बाद जुड़ेंगे, उनसे भी आपका तारुफ कराएंगे। सबसे पहले सीधे हम मदन गोपाल दास जी महाराज की तरफ रुख कर रहे हैं। महाराज जी, एक लेटर सामने है जिसके बाद कई सारे सवाल उठ रहे हैं। सबसे पहले जो पूरा घटनाक्रम हुआ, आप भी तमाम चैनल्स पे देख रहे हैं और के Knews पे इस वक्त आए हैं। सबसे पहले मैं पहली प्रतिक्रिया आपकी जानना चाहता हूं। हत्या और आत्महत्या को लेकर तमाम तरह के सवाल हैं, लेकिन इस बीच संत समाज क्या सोच रहा है वो मैं आपकी जबान से जानना चाहूंगा।
चित्रकूट संत समाज क्या पूरा भारतवर्ष में जितने भी मठ मंदिर हैं, हमारे अखाड़ा परिषद के वो अध्यक्ष थे। तो उस हिसाब से देखा जाए कि कहीं ऐसी कभी भी कोई परिस्थिति ऐसी आई ही नहीं कि वो नर्वस हों या दुखी हों कोई भी समस्या को लेकर के, क्योंकि वो खुद ही समस्याओं का निपटारा करते थे। हम लोग उनके पास जाते थे, कोई भी ऐसी समस्या है तीर्थ को लेकर के, मठ मंदिर को लेकर के, कभी ऐसी परिस्थिति नहीं आई है। तो वो, और उनको इतने शिक्षित भी नहीं थे कि वो अपने हाथ से लेटर लिख सकें। उनका सचिव लिखता था, वो हस्ताक्षर करते थे और बहुत स्लो करते थे, और इतना बड़ा लेटर उन्होंने लिखा है। और दूसरी बात, पंचायती अखाड़ा के अंतर्गत मठ है, कोई भी समस्या होती है तो पंच निपटारा करते, लेकिन यहाँ पर कोई ऐसी बात आई नहीं, कभी भी नहीं आई। केवल आपस में जो उत्तराधिकारी और संतों को लेकर के मठ में जो वार्ता होती थी वो आपस में बैठ करके सुलझा लेते थे। लेकिन अराजक तत्वों द्वारा कुछ ऐसी बातें आ रही हैं कि अराजक तत्व दबाव में लिए थे, अब वो हत्या ही लग रही है।
कौन अराजक तत्व, कौन अराजक तत्व थे जो उन्हें दबाव में लिए थे? अगर स्वामी जी आपको पता हो, महाराज जी।
देखो, पूर्व में हमारे जानकारी में जो स्थानीय लोग थे, जो कि आनंद गिरी जी के माध्यम से चर्चा में भी आया है और वीडियो भी चला है, और पूर्व में भी बातचीत में ऐसा आया है कि जो लोग आ, कुछ गृहस्थी लोग जुड़े हुए थे, और गृहस्थियों में कई लोग होते हैं, भक्त होते हैं, आते जाते हैं, लेकिन वो लोग लगातार उनके संपर्क में थे।
हम्म हम्म
लेकिन हम संतों को उससे मतलब नहीं रहता, क्योंकि भक्त हैं उनके तो कैसे भी हो। लेकिन वो अब जब वो सारी चीजें खुल रही हैं, सामने आ रही हैं, कि अगर ऐसा भी कुछ हो सकता है।
नहीं, लेकिन महाराज जी महाराज जी ऐसा भी कोई दबाव हो सकता है जो महंत को मौत की तरफ ढकेल दे? कौन सा ऐसा दबाव हो सकता है?
नहीं, कोई ऐसा दबाव उनके सामने नहीं होना चाहिए, यही तो मैं कह रहा हूँ।
देखिए, तमाम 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 बातें महाराज जी, अगर एक मान लीजिए मिसाल के तौर पे मैं अगर ये मान लूं कि ये जो लेटर लिखा गया है ये सही है, तो तमाम बातें इसमें इसमें जिक्र किया गया है। इसमें एक तथाकथित एक वीडियो के बारे में जिसे कह सकते हैं जिक्र किया जा रहा है, जिसको लेकर ये अश्लील वीडियो के तहत ब्लैकमेल किया उन्हें जा रहा था, उन्हें परेशान किया जा रहा था। तमाम बातें हैं इस लेटर के अंदर। अगर एक वक्त के लिए हम इसको सही मान लें।
प्रशासन प्रशासन के पहले वो दरवाजा कैसे टूटा मिला?
हम्म
प्रशासन के पहले अब ये हत्या ही तो लग रही है, स्पष्ट हो रहा है।
हम्म
आत्महत्या का विषय ही नहीं था, कभी भी ऐसी बात नहीं आई। वो तमाम संघर्षों को खुद निपटाते थे, कभी ऐसी कोई बात सामने नहीं आई है।
हम्म
हम लोग तो नजदीकी रहे, आना जाना चित्रकूट से उनका था, हमारा भी प्रयाग में कुंभ मेले खालसा लगता था, जाना आना था, प्रेम था आपस में।
हम्म हम्म हम्म
और उन्होंने हम लोगों की कई पंचायतें निपटाई हैं। बाघम्बरी मठ पर भी पंचायत हुई है और पंचायती अखाड़ा का वो स्वयं स्थान रहा है।
हम्म हम्म हम्म
आपस की बात थी तो उनके जो उत्तराधिकारी जी हैं, उनके बीच में छोटे थोड़ा सा मनमुटाव था तो उसमें सामंजस्य हो गया था।
हम्म हम्म हम्म
अब उसमें जो सुसाइड नोट में बहुत सारी बातें लिखी हैं, वो कभी ऐसी बात चर्चा में नहीं आई है।
हम्म
थोड़ी बहुत भी आई होती तो हम लोग मानते, कुछ उस पर प्रतिक्रिया भी व्यक्त करते, लेकिन जो बात नोट में लिखी है और ऐसा कभी रहा नहीं।
हम्म हम्म ठीक।
कुछ भक्तों के द्वारा जो उनसे लगातार जुड़े हुए थे, उनसे कुछ समस्याएं रहती थी, लेकिन वो उन्होंने अखाड़ा में या संतों के मध्य में बातचीत नहीं रखी है।
हम्म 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 तो महाराज जी का कहना है कि बहुत सी ऐसी बातें थी जो पता नहीं, इस पर जांच की जरूरत है। हमारे साथ संजय दास उत्तराधिकारी हैं, ज्ञानदास अयोध्या से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। संजय दास जी, आपका ही बहुत बहुत स्वागत है। अगर मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है, इस पूरे घटनाक्रम को, कल जो बड़ी खबर आई जिसने सबको झंझोर के रख दिया और उसके बाद आज जो सुसाइड नोट सामने आया है और उसमें तमाम जो बातें कही जा रही हैं, सबसे पहले संजय दास जी, मैं पहली प्रतिक्रिया आपकी जानना चाहूंगा।
आवाज क्लियर नहीं आ रही। हेलो।
जी संजय संजय दास जी, मे, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है सर?
जी जी बताइए।
संजय दास जी, पहली प्रतिक्रिया क्या है पूरे घटनाक्रम को लेकर, आप किस तरह से देखते हैं?
हेलो।
हाँ संजय दास जी बोले।
जी बताइए।
जी संजय दास जी, मैं पूरे घटनाक्रम को लेकर आप क्या सोचते हैं, किस तरह से देखते हैं, मैं पहली प्रतिक्रिया आपकी जानना चाहूंगा।
देखिए, सर्वप्रथम तो आदरणीय नरेंद्र गिरी जी कहीं न कहीं इसके शिकार हुए हैं और तो कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए और जांच एस I T कर रही है तो निश्चित है इसका परिणाम कुछ सामने आएगा। और जो भी ये घृणित
हाँ संजय दास जी बोले।
जी जिसने भी ये घृणित कार्य किया है उसको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। हेलो,
हाँ संजय दास जी बोले। मैं मेरा कहना है संजय दास जी, आपकी मुलाकात महंत नरेंद्र गिरी जी से कभी हुई थी? हाल फिलहाल की अगर बात की जाए, क्या किसी विषय पर उन्होंने आपसे बात करी थी?
हमारे बहुत हमारे गुरुदेव परम पूज्य श्री महंत ज्ञानदास जी स्वयं अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष थे इसके, और निश्चित है उनके सानिध्य में रहने का मुझे शुभ अवसर मिला था।
हम्म हम्म
और आदरणीय नरेंद्र नरेंद्र गिरी जी भी काफी समय से जो है महाराज जी के संपर्क में रहे हैं। उसके बाद उन्होंने फिर अखाड़ा परिषद का अध्यक्ष पद का त्याग किया। तो निश्चित है वो बहुत ही खुले विचार के महापुरुष थे और कहीं ना कहीं इस तरह से जो हुआ है निश्चित है किसी न किसी का षड्यंत्र है और सरकार को इसका पर्दाफाश करना ही चाहिए।
आ, आ, आपको लगता है संजय दास जी, ये जो कदम उठाया गया है ये किसी दबाव के चलते ये कदम उठाया गया है?
निश्चित है जो है कहीं ना कहीं महाराज श्री दबाव में थे, लेकिन एक चीज और है, इतनी ज्यादा उम्र होने के बावजूद जिस तरह से वो निर्विघ्न कार्यों को संपन्न करवा रहे थे, तो मुझे नहीं लगता है कि इस तरह से स्वयं वे ऐसे फांसी लगा सकते हैं, ऐसा कुछ कर सकते हैं।
हम्म ठीक ठीक है संजय दास जी, ठीक है, आपकी बात आ गई। तो तमाम बातें संजय दास जी भी साफ तौर पे कह रहे हैं, जांच की बात करें। हमारे साथ बीजेपी जो प्रवक्ता है कुंवर जपेंद्र सिंह जी भी जुड़े। कुंवर जपेंद्र सिंह जी, फिलहाल पूरे मामले की जांच चल रही है, लेकिन सबसे पहले आप क्या कहेंगे इस पूरे घटनाक्रम को लेकर?
देखिए, कल से विभिन्न चैनलों पर ये चर्चा का विषय बना हुआ है और जितना भी आप हम सब लोग देख रहे हैं और जो बहुत करीब से महंत नरेंद्र गिरी जी महाराज को जो लोग जानते थे, उन सबका मानना ये है कि कहीं ना कहीं इसके पीछे कोई ना कोई हत्या की साजिश है। और उन्हें जानने वाले सभी ये जानते भी हैं कि वो बहुत ही जीवट और उनमें जो उनकी निर्णायक क्षमता थी, वो निर्णय लेने में उनकी क्षमताओं को सबने देखा है। और जितनी जीवटता से उसने उन्होंने अपना जीवन जिया, अपना तपस्वी जीवन जी रहे थे, तो हमें नहीं लगता कि वो ऐसा कदम उठाएंगे आत्महत्या जैसा। तो बहुत से ऐसे लोग जिनका मनोबल गिर जाता था या जो आत्महत्या के लिए ए, आ, आ, सोचने का विचार भी करते थे, तो उनको अपने विवेक से और उनको मोटिवेट करके वो सही रास्ते पर कई बार उन्होंने लाने का प्रयास किया है।
तो ऐसे व्यक्ति जो संत भी हों तो हमें नहीं लगता कि उन्होंने कहीं ऐसा आत्महत्या जैसा कदम उठाया। और सारे साक्ष्य भी इसी ओर इशारा कर रहे हैं कि लोग जानने वाले लोग उनके कह रहे हैं कि वो इतना लिखते नहीं थे। अब ये आठ पेज का लेटर कहां से आ गया, उसमें इतने विस्तार से किसने लिख दिया?
हम्म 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 लेकिन लेकिन कुंवर कुंवर जपेंद्र सिंह जी कुंवर जपेंद्र सिंह जी जांच जो प्रशासन कर रहा है वो साफ तौर पे कह रहा है कि भाई ये एक आत्महत्या है।
वो बड़ी मुश्किल से अपने सिग्नेचर करते थे और बहुत आराम से करते थे।
और जैसा कि मुझे आपको ही पता, चौबीस घंटे पहले डिप्टी सी एम के साथ ही मुलाकात हुई होगी, हो सकता है कुछ बात उनको भी बताई हो।
सब तथ्य आपके सामने हैं और हमें ये लगता है कि इसमें बहुत वृद्ध स्तर पे जांच होनी चाहिए।
हम्म हम्म
और ये कोई छोटा मामला नहीं है, या ये संत समाज से जुड़ी हुई कोई छोटी घटना नहीं है।
हम्म
अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं ये गुरु शिष्य परंपरा जो हमारी सनातनी परंपरा है, जो हमारी इस सन्यासियों के बीच में एक जो अपना घर बार त्याग कर अपना जीवन धर्म के लिए लगाते हैं, और यहाँ गुरु शिष्य परंपरा को कलंकित करने के भी जो प्रयास हैं और उसमें जो ये घटना हुई है, तो निश्चित तौर पर ये इसकी सी बी आई जांच होनी चाहिए। सी बी आई जांच में इसका इसकी सत्यता निकलकर सामने आएगी और दोषियों को कठोर से कठोर दंड मिलना चाहिए ताकि भविष्य में कभी भी इस तरह की घटनाओं की पुनरावृत्ति ना हो,
तो कठोर से कठोर दंड जो है वो मिलना चाहिए, सी बी आई जांच जो है वो होनी चाहिए।
ऐसा हमारा मानना है।
वंदना सिंह भी हमारे साथ है। वंदना जी, आप क्या कहेंगी?
पहली बात तो ये है कि ये बहुत ही दुखद और अफसोसजनक घटना है। कोई भी व्यक्ति ऐसा कदम क्यों उठाएगा जिसके पास सब कुछ हो, किसी चीज की कमी ना हो। अभी मैं अपने पूरा सारे पैनलिस्ट को सुन रही थी, इनमें से कुछ संत लोग कह रहे थे कि उनको लिखना ही नहीं आता था। जो इंसान लिखता ना हो वो आठ पेज का लिख के छोड़ रहा है और फिर उसमें दो तीन व्यक्तियों के ही नाम है। ये कुछ साजिश ही लग रही है। जो सब कह रहे हैं मैं उनसे सब बिल्कुल सहमत हूँ कि इसकी जांच होनी चाहिए और थॉरली इसकी जांच होनी चाहिए। सबके सबको शक हो रहा है कि इसमें कुछ लोगों को फंसाया जा रहा है। ये कुछ अजीब सी ही घटना है। ये आत्महत्या तो मुझे भी नहीं लग रही है। देखिए, जो इंसान लिख नहीं सकता वो आठ पेज कैसे लिख के जा सकता है?
महाराज जी आत्महत्या कर ही नहीं सकते, और जो मैडम कह रही हैं निश्चित है जो है
अब सुन लीजिए, ये संत भी कह रहे हैं कि वो आत्महत्या कर ही नहीं सकते। इनके पहले जो संत जी थे उन्होंने भी कहा कि आत्महत्या कर ही नहीं सकते। अभी हमारे भाजपा के वो वो भी ये कह रहे हैं प्रवक्ता।
ये किसी की साजिश है और जिसने भी ये साजिश किया गया है जिसके द्वारा भी।
इसकी जांच बड़ी गहराई से होनी चाहिए और जल्द होनी चाहिए, क्योंकि देखिए इसमें कई हो सकता है कुछ बेगुनाह लोगों को भी फंसाया जा रहा हो, वो भी बहुत गलत है।
हम्म हम्म
इसलिए इसकी जांच बिना देरी किए हुए तुरंत इसकी जांच होनी चाहिए।
वंदना सिंह जी, किस बेगुनाह को फंसाया जा रहा है?
अब देखिए, अब कुछ ये तो गुत्थियां, ये इसमें तो गुत्थियां उलझती ही चली जा रही हैं, कुछ आ, समझ के परे है।
कौन है जो आपको बेगुनाह लग रहा है और आप वो किस तरह की साजिश रख रही है इसमें? हम्म
लेकिन जैसा कि कह रहे हैं सब लोग कि वो लिख ही नहीं पाते थे, तो जब वो लिख नहीं पाते थे तो उन्होंने कैसे इतने नाम दे दिए, आप बताइए।
हम्म
जो नाम आ रहे हैं, जो इंसान लिखता नहीं था वो कैसे सात आठ पेज का आ, आपको सुसाइड नोट छोड़ के जाएगा, और इतने डिटेल में,
हम्म
ये कुछ समझ के परे है
लेकिन वंदना सिंह जी, जो हम विवाद पहले देख रहे थे आनंद गिरी के साथ की हम अगर बात करें, उन तमाम चीजों का जिक्र भी लेटर में किया गया है।
जी। इसीलिए तो मैं कह रही हूँ कि विवाद चल रहा था, विवाद में हमने सुना आपस में कुछ सुलह भी हुई, लेकिन ऐसा तो विवाद नहीं था कि एक इंसान इतनी बड़ा इतना बड़ा कदम उठा ले कि वो अपने आप को मार दे, आत्महत्या कर ले।
हम्म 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 हम्म
मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ। वो भी ऐसा इंसान इस उम्र में आके जिसने अपनी ताउम्र बिता दी हो वहां पे और हनुमान जी की सेवा पे, मैं भी जा चुकी हूँ हनुमान जी के मंदिर पे, मेरा भी सौभाग्य था, मैं मिल चुकी हूँ महंत आनंद गिरी से। मुझे तो कभी, मैं उनसे दो चार बार मिली हूँ जब भी मंदिर गई हूँ, मुझे ऐसा कभी भी नहीं लगा कि ये इंसान ऐसे कदम उठा सकता है। देखिए, मुझे ना तो वो मानसिक रूप से कमजोर नजर
तो साफ तौर पे हर जगह से एक ही एक ही तस्वीर और एक बात सामने निकल कर आ रही कि महंत जी आत्महत्या नहीं कर सकते थे, इस पूरे मामले की जांच होनी चाहिए। फिलहाल ये जांच की आज कहां तक पहुंचेगी ये तो फिलहाल वक्त ही बताएगा। फिलहाल शायद कहीं वंदना जी को जाना है। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया वंदना जी हमसे जुड़ने के लिए, अपनी बात को रखने के लिए। संजय दास जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपनी बात को रखने के लिए। तो फिलहाल आज के मुद्दे में चर्चा लगातार जारी रहेगी। रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए, हम जल्द हाजिर होंगे।
आप देख रहे हैं के Knews, खबरों का सारथी।
दस हफ्ते दस बजे दस मिनट दुम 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 तक दुम दस हफ्ते दस बजे दस मिनट डेंगू हट। दस हफ्ते दस बजे दस मिनट दिल्ली से हट। दुम दुम तक दुम दुम तक। इस बार भी पानी जमा न होने देंगे।
होगा तो
होगा तो उड़ेल देंगे, बदल देंगे, तेल डाल देंगे। No if no but.
दस हफ्ते दस बजे दस मिनट डेंगू हट। दस हफ्ते दस बजे दस मिनट
दिल्ली से हट, चल हट परे हट परे हट चल हट ओ डेंगू दिल्ली से, दिल्ली से हट।
इस बार भी डेंगू को हराना है। दस हफ्ते दस बजे दस मिनट फिर से अपनाना है। हर रविवार डेंगू पर वार।
दस हफ्ते दस बजे दस मिनट
डेंगू हट। दस हफ्ते दस बजे दस मिनट दिल्ली से हट।
डैडी को पसंद क्लासिकल गाना
और बेटा यमला पगला दीवाना,
दोनों के अलग है रंग,
पर दोनों का एक अनोखा स्वाद, कमला पसंद,
अनोखा स्वाद।
जब पशुओं को मिलेगा प्यार और मिल्को मोर पशु आहार, तो दूध बढ़ेगा, मुनाफा बढ़ेगा।
मिल्को मोर पशु आहार।
जन जन तक स्वास्थ्य सेवाएं पहुंचाने के लिए प्रतिबद्ध छत्तीसगढ़ सरकार। मुख्यमंत्री स्लम स्वास्थ्य योजना से अब तक साढ़े आठ लाख से ज्यादा मरीजों का इलाज। इकतालीस लैब टेस्ट वाले साठ मोबाइल वैन की मदद से चौदह नगर निगमों में लगे तेरह हजार आठ सौ पचास कैंप। एक लाख बीस हजार से ज्यादा को मिली मुफ्त लैब टेस्ट सुविधा। हाट बाजार क्लिनिक से समाज के आखिरी छोर तक स्वास्थ्य सुविधाएं पहुंचाने की अभिनव पहल से सुदूर वनांचल के नब्बे लाख से ज्यादा मरीज लाभान्वित। सोलह सौ से ज्यादा हाट बाजार क्लिनिकों से अब तक आठ लाख से ज्यादा मरीजों का इलाज। छत्तीसगढ़ हेल्थ मॉडल के मलेरिया मुक्त बस्तर अभियान को यू एन डी पी और नीति आयोग से मिली सराहना। बीजापुर में मलेरिया के केस इकहत्तर फीसद और दंतेवाड़ा में चौवन फीसद हुए कम। मई दो हज़ार बीस और मई दो हज़ार इक्कीस के बीच मामलों में आई उनतालीस फीसद की कमी। नीति आयोग ने बताया एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स में चल रहे बेहतरीन अभियानों में से एक।
जुबान के लिए उड़ चला गैरों की ज़मीं पर, खुशबू अपने पन की ढूंढता।
दूर कितना भी जाओ, इस जुबान से दूर ना जा पाओगे। विमल बोलो जुबान केसरी।
आप देख रहे हैं के Knews, खबरों का सारथी।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है आज के मुद्दे में। तो क्या ब्लैकमेलिंग ने ले ली जान? तमाम जगहों से संत समाज हो या तमाम पार्टी के प्रवक्ता, एक ही बात निकलकर आप सामने आ रही है कि महंत जी आत्महत्या नहीं कर सकते, ये साजिश के तहत हत्या की गई है। लेकिन तमाम जो इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा है वो इस तरफ इशारा कर रहा है कि ये आत्महत्या है और ये आत्महत्या किसी दबाव के चलते की गई है, ब्लैकमेलिंग के चलते की गई है। जो लेटर पैड पे साफ तौर पे आठ पन्नों का लेटर भी सामने आया है। हमारे साथ अनिल झा, समाजवादी पार्टी प्रवक्ता हमारे साथ हैं। अनिल झा जी, बहुत बहुत स्वागत है। जल्दी से आपकी पहली प्रतिक्रिया क्या है?
अर्शी भाई, ये जो महंत जी की आत्महत्या तथा कथित आत्महत्या जो बताया जा रहा है, मैं सौभाग्य से दो हज़ार सोलह में उनका सानिध्य प्राप्त हुआ था इलाहाबाद में। मैं गंगा की पुकार नाम की एक कार्यक्रम कर रहा था जिसमें आपके चैनल भी सहयोगी था और उसमें वो मुख्य अतिथि के रूप में आए थे, आजम खान जी के साथ में मंच पे विराजमान थे। मैं हम लोगों ने रात में उनके यहाँ उनके आश्रम में अपना समय व्यतीत किया था। और जिस हनुमान जी की सिर्फ हनुमान चालीसा पढ़ने से मरने वाला व्यक्ति जिंदा हो जाता है या उसको जिंदा रहने की तमन्ना जागृत हो जाती है, उस महंत महंत जी जो हमेशा बजरंगबली जी की सेवा किया करते थे, पूजा करते थे, उस महंत जी की कम से कम ये तो सोच नहीं होगी कि वो आत्महत्या करेंगे। ये जरूर कोई ना कोई साजिश है इसमें। और उत्तर प्रदेश सरकार, बल्कि मोदी जी से भी आग्रह किया गया, अमित शाह जी से विभाग से भी आग्रह किया गया है कि इसकी जांच सरकार तो कराई कराए, लेकिन अच्छा होता कि किसी रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जज से भी इसकी अगर निष्पक्ष जांच होती तो दूध का दूध पानी का पानी आ जाता हो जाता। इसमें कोई बेगुनाह अगर है तो वो ना फंसता और जो गुनहगार असली है वो बचना भी नहीं चाहिए। इसमें उत्तर प्रदेश सरकार, खास करके जो हिंदू हृदय सम्राट साधु संतों के आ, अपने आप को आइकॉन मानते हैं योगी जी, तो उनको कम से कम ये लगना चाहिए कि जो अखाड़ा परिषद के महंत जी साधु संतों में सर्वमान्य हैं, तो उनके लिए कम से कम तत्काल सब काम छोड़ के और उनकी जांच के लिए ये ऐसी कमेटी बनाई जाए जो तत्काल महीना दो महीने के अंदर इस निष्पक्ष जांच करके इसका रिपोर्ट प्रशासन शासन को सौंपे। और इसमें जो भी दोषी है, चाहे वो कितना भी बड़ा अधिकारी हो, कितना ही बड़ा नेता हो, कितनी भी बड़ी पार्टी का नेता हो या कितना ही बड़ा अपराधी हो, उसको सलाखों के पीछे डाला जाए और जनता के सामने, संत समाज के सामने ये चीजें आए कि ये आखिर हुआ क्यों।
बार बार सिर्फ इस एंगल पे देखना कि ठीक है दो पक्षों के बीच में विवाद था, और जो आमतौर पे जो भी लोग जरा भी पढ़े लिखे लोग हैं, तो जिनके दो हमारे आपके अगर कोई विवाद हो जाए अर्शी भाई, तो कम से कम ऐसा नहीं हो सकता कि हम और आप एक दूसरे को नुकसान पहुंचाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो इसमें तीसरा पक्ष जरूर कोई ना कोई होगा जो इन दो पक्षों के बीच के मतांतर का या इन दो पक्षों के बीच के जो भी दूरियां थी, जो भी का, कहा सुनी था, जो भी विवाद था, उसके आड़ में अपने कृत्य को अंजाम दिया है, अपने मकसद को पाने के लिए इसको अंजाम दिया गया है।
हम्म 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 हम्म
इसकी घोर निंदा करता हूं और इसके इसको जल्द से जल्द जांच करा के, निष्पक्ष जांच करा के, दूध का दूध पानी का पानी सर्व समाज के अंदर, संत समाज के अंदर, सनातन धर्म के लोगों के अंदर, हिंदू हिंदुओं के अंदर ये चीज आना चाहिए।
ठीक है, कुंवर जपेंद्र सिंह जी क्या कहेंगे? जांच की बात आ, कही जा रही है साफ तौर पे अनिल झा की तरफ से, लेकिन हमने देखा समय समय पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ उनके बहुत करीबी रहे हैं, हमने वो भी तस्वीरें देखी, उनसे भी उनकी मुलाकात होती रही है। चौबीस घंटे पहले डिप्टी सी एम से मुलाकात जो है वो हुई थी, तमाम लोगों से उनकी मुलाकात होती रहती थी। आखिर आखिर मेरा सवाल यहाँ पे ये है कि अगर कोई विवाद था तो क्या मुख्यमंत्री को इसके बारे में जानकारी नहीं थी या डिप्टी सी एम को इसके बारे में जानकारी नहीं थी, जबकि इतना करीबी मामला था?
देखिए, Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री माननीय योगी जी ने पहले ही जांच के आदेश दे दिए हैं और ये घोषणा भी कर दी है खुले मंच से कि दोषियों को कहीं से भी बख्शा नहीं जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
और अब अगर हम विवाद की बात करते हैं तो विवाद किसके जीवन में नहीं है?
हम्म
इस घोर कलयुग में चाहे हम गृहस्थ जीवन में हो, हम किसी सामाजिक क्षेत्र से हो, राजनीतिक क्षेत्र से हो,
हम्म लेकिन सर अगर लेकिन लेकिन कुंवर साहब अगर कोई विवाद कोई विवाद किसी की जान ले ले तो मामला बड़ा हो जाता है सर। ये दबाव इतना बड़ा था ब्लैकमेलिंग का कि कोई अगर महंत अपनी जान देते तो मामला बड़ा हो जाता है सर।
यही हम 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 वहीं आ रहे हैं।
हम्म
अभी हम इसे ब्लैकमेलिंग के मामले के ऊपर किसी भी तरह से किसी भी वक्ता ने या अन्य चैनलों में कहीं से भी किसी ने भी उसे अपनी सहमति नहीं दी है।
हम्म
क्यों? क्योंकि आठ पन्नों का वो जो लेटर है वो अपने आप में ही बहुत बड़ा संदेह खड़ा करता है, क्योंकि आज तक कोई व्यक्ति अभी तक ऐसा नहीं मिला महंत नरेंद्र गिरी जी के आसपास रहने वाला या पिछले इतने लंबे समय से उसको उन्हें जानने वाला कि जो ये साबित करते हैं कि नहीं उन्हें लिखने की आदत थी।
हम्म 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 कुंवर साहब आप कह रहे हैं उनको लिखना नहीं आता था। कुंवर साहब आप कह रहे हैं उनको लिखना नहीं आता था ना सर?
नहीं, हम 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 पॉइंट हम पॉइंट पे हम पॉइंट पे हम पॉइंट पे आ
कुंवर साहब नहीं नहीं मेरा भी सवाल ये है, आप जब ये कह रहे हैं उनको लिखना नहीं आता था तो इन्हीं आठ पन्नों के आधार पर गिरफ्तारियां भी हो रही है सर। आनंद गिरी का नाम इसी पन्ने में लिखा था, Uttarakhand से गिरफ्तारी हुई और तमाम लोगों की गिरफ्तारी तो इसी बिना पे कर रहे हैं ना आप।
देखिए हम नहीं देखिए हम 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 आ रहे हैं हम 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 आ रहे हैं ना, हम उस पे उस पे मुद्दे पे आ रहे हैं ना।
हाँ हम्म
फर्स्ट हम फर्स्ट स्टेप बाय स्टेप चीजों को डिस्कस करें ना।
हम्म
आप कोई अभी तक ऐसा व्यक्ति उनके जीवन में जो उनके साथ रहा हो, जो उन्हें लंबे समय से जानता हो, कभी उन्होंने कोई ऐसा दस्तावेज नहीं लिखा, कोई उनका ऐसा लेखन कार्य नहीं प्रकाश में आया जहां लगे कि उन्हें लिखने की हैबिट्स थी और वो लिखते थे।
हम्म हम्म हम्म
आज तक शायद जहां तक जो अभी डिबेट्स चल रही हैं कल रात से विभिन्न राष्ट्रीय चैनलों पे, कि शायद जीवन में उन्होंने कभी आठ पन्ने लिखे ही नहीं।
हम्म हम्म हम्म
तो आप वो एक अपने आप में सबसे बड़ा संदेह है।
कुंवर साहब, अगर आठ पन्ने लिखे नहीं तो क्या प्रशासन गुमराह हो रहा है?
अब पुलिस के पास जो जो नहीं, आप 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 इसे आप इसे दूसरी भाषा में ये भी कह सकते हैं कि जो एक उनके पास से आठ पन्नों का पत्र प्राप्त हुआ है, तो उसमें जो एक हमारी पुलिस विभाग की जांच है या हमारी जांच एजेंसियां हैं, उसे आधार बनाकर उन्होंने जांच शुरू कर दी।
प्रशासन गुमराह हो रहा है? हम्म हम्म हम्म
और जब जांच जब जांच के सभी तथ्य निकलकर आएंगे और जब सभी चीजों का कंक्लूजन किया जाएगा, और निश्चित तौर पर जांच एजेंसियों में बहुत काबिल ऑफिसर्स हैं, और हाँ, लेकिन ये भी हमने शुरुआती दौर में ही कह दिया,
हम्म हम्म कुंवर साहब, वही काबिल ऑफिसर, आप वही काबिल ऑफिसर, वही काबिल ऑफिसरों ने बहुत जल्दी इस चीज की पुष्टि कर दी कि ये आत्महत्या है।
हम
पोस्टमार्टम रिपोर्ट आना बाकी है, लेकिन उन्हीं काबिल ऑफिसरों ने यह बात कही कि ये आत्महत्या है।
हम हमने हमने आपने शायद हमारे शुरुआती वक्तव्य पे ध्यान नहीं दिया।
हम्म
हमने डिबेट स्टार्ट होते ही पहले ये कहा कि ये सीधा सीधा सी बी आई जांच का मामला है और हमें लगता है कि बहुत जल्द ये मामला सी बी आई के हाथ में जाएगा और सी बी आई के हाथ में ये मामला जाते ही दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा और सच निकलकर सामने आएगा और तभी इन दोषियों के चेहरे भी बेनकाब होंगे।
हम्म हम्म हम्म
कोई भी किसी भी स्तर से, चाहे वो अधिकारी हो, सामाजिक क्षेत्र से जुड़े हुए लोग हो, राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हुए लोग हो, या किसी ना किसी तरह से उनके वो मिलने वाले वो वैसे लोग हों जिनको साजिशकर्ता के रूप में जिनके चेहरे उजागर होंगे, तो ये मात्र सी बी आई जांच के बाद ही ये सब उजागर होगा।
इस इसमें कुछ नाम नेताओं के भी आए हैं कुंवर साहब।
हमारा अंतिम वक्तव्य भी यही है।
कुंवर साहब, इसमें कुछ बी जे पी नेता के भी नाम है, समाजवादी पार्टी का भी नेता का नाम है, एडमिनिस्ट्रेशन का भी नाम है, तमाम लोगों के नाम है।
हमने आपको
और यह है कि ये सब दबाव मिलकर बना रहे थे।
हमने आपको शुरुआती हमने हमने आपको शुरुआती दौर में ही कहा, माननीय मुख्यमंत्री योगी जी, आपको लगता है कि योगी जी गुनाहगारों को बख्शेंगे या उत्तर प्रदेश के हमारे माननीय मुख्यमंत्री योगी जी क्या गुनाहगारों को बच के जाने देंगे?
हम्म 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 हम्म
तो निश्चित तौर पर ना तो ये उत्तर प्रदेश सरकार के स्तर से कोई बच के जा सकता है, ना माननीय योगी जी के स्तर से कोई बच के जा सकता है। और इसमें सी बी आई जांच, हमें लगता है कि बहुत जल्द इस पे सी बी आई जांच के आदेश होंगे और उसी दिशा में आगे बढ़कर ये चेहरे बेनकाब होंगे और सभी को सजा मिलेगी।
कुंवर साहब, मैं आपकी बात से सहमत हूं, मैं आपकी बात से सहमत हूं कि सी बी आई जांच होनी चाहिए, जो बेगुनाह है, जो जो गुनहगार है उसको बख्शा नहीं जाना चाहिए। लेकिन कुंवर साहब, मेरा कहना यह भी है कि अगर मैं मान लीजिए इस खत के आधार पर एक तरफ प्रशासन एक्शन ले रहा है, चौबीस घंटे पहले डिप्टी सी एम मुलाकात करते महंत से।
जी
वो खत में ये भी लिखते हैं कि मेरे अंदर ख्याल आया था कि मैं तेरह सितंबर को ही आत्महत्या कर लूं, यानी कि वो परेशान चल रहे थे। चौबीस घंटे पहले डिप्टी सी एम मिलते हैं, क्या मैं मानूं क्या उन्होंने अपनी व्यथा या मन के अंदर कुछ चला था वो बताई नहीं होगी बात, या बहुत सी ऐसी बातें हैं जिनको सामने नहीं लाया जा रहा है, उनको छिपाने की कोशिश की जा रही है, सी सी टी वी फुटेज सामने नहीं आ रहा है।
नहीं तो अभी अभी देखिए देखिए डिप्टी देखिए डिप्टी सी एम महोदय का अभी तक इस बारे में कोई बयान सामने नहीं आया। तो निश्चित तौर पर जैसे जैसे ये जांच आगे बढ़ेगी तो जिस जिस से भी जो जो वार्तालाप हुआ है तो निश्चित तौर पर धीरे धीरे वो सभी वार्तालाप और उसके विषय निकलकर
घर में हूँ,
सत्यदेव जी हमें बुला लो।
बाहर आएंगे और वो सभी जांच के विषय होंगे। लेकिन आज अगर हम कल से देखें, जितने राष्ट्रीय चैनलों पे डिबेट चल रही है, कोई एक व्यक्ति ऐसा सामने नहीं आया उनसे अभी कालांतर में जुड़ा हुआ या उनसे लंबे समय से जुड़ा हुआ जो ये मानने के लिए तैयार हो कि महंत नरेंद्र गिरी जी महाराज आत्महत्या कर सकते हैं, जो खुद विवादों का निपटारा करते थे, जो खुद अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष रहते हुए विभिन्न विभिन्न
घर पे हैं, घर पे।
ठीक है, ठीक है, बात आ गई कुंवर साहब, आपकी बात आ गई।
संप्रदायों में या विभिन्न मंचों में जो एक निर्णायक भूमिका निभाते थे, वो आत्महत्या नहीं करते।
हमारे साथ हमारे साथ महाराज जी भी हैं, हमारे साथ महाराज जी, मैं चाहूंगा उनकी बात। ठीक है, ठीक है कुंवर साहब आपकी बात है। महाराज जी मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? मदन
जी
हाँ
गोपाल दास जी महाराज जी
जी,
और स्वामी स्वामी रूपेंद्र प्रकाश जी संत हरिद्वार से इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए। स्वामी जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। मैं मदन गोपाल दास जी महाराज जी आपके पास आऊंगा, लेकिन स्वामी जी जल्दी से अपनी बात को रखें, मेरी आवाज अगर आप तक पहुंच रही है।
जी
पहली प्रतिक्रिया क्या है आपको, ये आत्महत्या नजर आ रही है या हत्या नजर आ रही है? क्योंकि तमाम जो चीजें सामने निकल कर आ रही हैं वो आत्महत्या की तरफ इशारा कर रही है, लेकिन जो संत समाज है, तमाम लोग हैं, वो इसे मानने को तैयार नहीं। उनका कहना है कि नहीं, ये हत्या है। भाई दबाव में भी अगर किया जाए जी हम्म
आप दोनों हुई तो हत्या ही है, हुई तो हत्या ही है, चाहे जैसे आप कहें।
बेशक बेशक दबाव में भी किया जाए तो वो भी हत्या है। अगर किसी को दबाव में दबाव में लाकर या ब्लैकमेल करा जाए और वो इस तरह कदम उठाए, बेशक मैं मानता हूं।
हाँ, लेकिन उसके पूर्व में कोई भी ऐसी गतिविधि नहीं उनकी सामने आई थी कि जिससे वो दबाव में हों।
हम्म हम्म हम्म
केवल एक वीडियो बयान सामने आया था जो कि उनके उत्तराधिकारी आनंद गिरी जी और उनके बीच में जो हुआ था, और वो प्रत्यक्ष है, सब
हम्म हम्म
चल भी रहा है, लेकिन इसके अलावा कोई भी ऐसी बात नहीं आई थी उसके पहले।
हम्म महंत महाराज जी महाराज जी महाराज जी महाराज जी महाराज जी आपका कहना है कि ये लेटर उन्होंने नहीं लिखा है।
और वो उसका नि-, निपटारा भी हो चुका था, उसमें संतों के बीच में निपटारा हुआ था।
महाराज जी आपका यही कहना है।
देखो, ले, लेटर तो तभी स्पष्ट होगा जब उसकी राइटिंग मिलाई जाएगी। लेटर में नाम जैसे दिए हैं, कैसे दिए हैं, वो बिल्कुल धीरे धीरे तो सिग्नेचर करते थे।
हम्म
हम लोग मीटिंग में सब जगह जाते थे, लेटर पैड भी देखा है, राइटिंग मिला सकते हैं।
हम्म
इसके बाद कुछ हो, जांच का विषय हो।
हम्म
जब तक उच्च स्तरीय जांच नहीं होगी तब तक कुछ स्पष्ट नहीं हो पा रहा अभी।
हम्म
एक तो आप लोगों के पास वो लेटर हो, तो किसी न्यूज चैनल ने लेटर नहीं दिखाया केवल।
नहीं, हमारे पास लेटर है महंत गोपाल दास जी, मैं हम लेटर को दिखा भी रहे हैं, हम लेटर को लगातार दिखा रहे हैं। उसमें उन्होंने आर्ट पढ़ने की बात में कही और कई जगहों पर उन्हें उन्होंने काटा है, फिर शब्द को दोबारा लिखा है, और एक लाइन जो साफ साफ हम जूम करके भी दिखा रहे हैं कि इन तमाम चीजों का जो जिम्मेदार है वो आनंद गिरी है, ये उसमें साफ तौर पे बात लिखी गई है। और सबसे पहले जो गिरफ्तारी होती है वो आनंद गिरी की ही होती है।
तो मैं तो ये कहूंगा कि इसकी उच्च स्तरीय जांच हो, जल्द से जल्द हो, क्योंकि पूरा साधु समाज डरा हुआ, सहमा हुआ है।
हम्म हम्म बेशक बड़ी घटना है, लेकिन आपको आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है महाराज जी, क्या विवाद होगा?
बहुत बड़ी घटना है देश के लिए, क्योंकि ये ऋषि प्रधान देश है।
क्या ये विवाद उत्तराधिकारी को लेकर ब्लैकमेल उन्हें किया जा रहा था, या ये जमीनी विवाद था?
इसमें संत को नहीं, संपत्ति को।
क्या ये था? किसके इर्द गिर्द अगर इतनी बड़ी साजिश रची जाती है, एक महंत को इतना दबाव में डाल दिया जाए कि वो आत्महत्या कर ले, अगर मैं इसको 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 मान के चलूं, तो ऐसा कौन सा दबाव था, किस चीज का दबाव था?
इसमें संत नहीं, इसमें संत नहीं, संपत्ति को मुख्य रूप से मुखड़ा बनाया गया है और संपत्ति को लेकर के ही विवाद है।
हम्म हम्म इसमें एक वीडियो के बारे में भी जिक्र महाराज जी इसमें
उसमें चाहे जमीन हो या कोई भी संपत्ति हो, चल अचल संपत्ति हम लोग।
महाराज जी इसमें एक वीडियो के बारे में भी जिक्र किया जा रहा है। ए, इसमें एक वीडियो के बारे में भी जिक्र किया जा रहा है, जो वीडियो अश्लील था, जिसको उनका कहना था कि मेरी इसमें एडिट करके फोटो लगा दी गई है और ये फोटो ये वीडियो वायरल कर दिया जाएगा, तो ये भी चीज का चीज का जिक्र है।
जी, ऐसा है, ये तो षड्यंत्र है, कई साधु संतों के प्रति होता है। और फिर ऐसा ये वर्तमान में मोबाइल और कैमरा चला है कि एडिट भी कर देते हैं किसी की छवि को बिगाड़ने के लिए, या कोई भी बड़ा संत हो, प्रभावशाली संत हो, तो ये कुछ अराजक तत्व तो ब्लैकमेलिंग करते हैं, संपत्ति को लेकर के ही करते हैं।
हम्म हम्म ठीक हम्म हम्म ठीक हम्म ठीक है महाराज जी, मैं महाराज जी आऊंगा मैं आपके पास। स्वामी रूपेंद्र प्रकाश जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, महामंडलेश्वर है। स्वामी जी आपका बहुत बहुत स्वागत है। स्वामी जी क्या कहेंगे सबसे पहले आप?
जी धन्यवाद।
ये अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष पूज्य नरेंद्र गिरी जी का जो दुखद निधन है वो पूरे संत समाज के लिए बहुत ही इस समय विचारणीय प्रश्न खड़ा हो गया है, क्योंकि जिस प्रकार से उनका अंतिम समय ये एक प्रश्न चिन्ह के घेरे में है। ये इसमें बहुत सारे प्रशासनिक अधिकारी, राजनैतिक रूप से भी कुछ लोगों की संलिप्तता जिस प्रकार से मीडिया चैनलों में दिखाई दे रही है, निश्चित इसकी एक समय अवधि में इसकी जांच होनी चाहिए। मैं तो मांग करता हूं कि इसकी सबसे उच्च स्तरीय जांच सी बी आई इसकी जांच करे, क्योंकि जिस प्रकार से आज वातावरण बना है सवेरे से लेकर अब तक हरिद्वार में आनंद गिरी की गिरफ्तारी और उनका सुसाइड नोट में आनंद गिरी को इंगित करना, उधर सुसाइड नोट पर ही प्रश्न चिन्ह खड़ा करना, अनेकों ऐसे सवाल हो गए हैं कि बहुत बड़ी दुविधा में इस समय समाज खड़ा हो गया है। तो भारत सरकार इसमें क्योंकि दखल करे, हमारे महंत योगी आदित्यनाथ जी जो कि एक संत ही हैं, उन्होंने उनकी श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए संतों को आश्वस्त किया है और हमें उन पर विश्वास भी है कि वो बहुत ही कड़ी कार्रवाई करने में विश्वास रखते हैं और उनकी जो कार्यशैली है वो हम सब परिचित है उससे और हमें उन पर कोई संदेह भी नहीं है। लेकिन आ, ये जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश के कई लोगों की संलिप्तता है, मुझे लगता है इसकी सी बी आई जांच होनी चाहिए। महंत जी की हत्या है अथवा आत्महत्या है, ये इसका विश्लेषण आ, हम लोग नहीं कर सकते, ये तो एक जांच का विषय है। हाँ, लेकिन जो उनका व्यवहार है, उनका व्यवहार कभी ऐसा नहीं था कि वो ऐसा कायरतापूर्ण काम करेंगे आत्महत्या जैसा, इसलिए यकीन नहीं हो रहा है, कोई विश्वास नहीं हो रहा है कि महंत जी जो सभी तेरह अखाड़ों के विवादों को सुलटाते थे वो इतनी जल्दी हार मान जाएंगे, ये किसी को विश्वास नहीं हो रहा।
स्वामी जी, इस बात को हम भी मान रहे हैं कि हमें भी विश्वास नहीं हो रहा, लेकिन स्वामी जी आप हरिद्वार में हैं और हरिद्वार से ही आनंद गिरी की गिरफ्तारी होती है, सबसे पहले सबसे पहले गिरफ्तारी होती है।
इस जी जी
वो मीडिया से मुखातिब होते हैं, तमाम बात रखते हैं, कहते हैं कि हमारा कोई विवाद नहीं था। सबसे पहले तो इस गिरफ्तारी को आ, को लेकर आप क्या सोचते हैं?
ये गिरफ्तारी तो वो सुसाइड नोट में जो उनका नाम चूंकि लिखा है, अब जैसे हमारे पूज्य महंत गोपाल दास जी बोल रहे थे कि सुसाइड नोट उनके द्वारा लिखा गया अथवा नहीं।
हम्म हम्म
दूसरी बात, वो किसी एक्सपर्ट से फिंगर प्रिंट उसके या कोई ऐसी इन्वेस्टिगेशन उसकी हुई है कि उन्होंने ही लिखा है, ये सारे सवाल खड़े करता है। क्योंकि आनंद गिरी का नाम उसमें है इसलिए पुलिस ने प्रथम दृष्टया उन्हें गिरफ्तार कर लिया, लेकिन ये जांच का विषय है कि वो सुसाइड नोट लिखा किसने है।
हम्म हम्म
महंत जी के द्वारा लिखा गया है कि उनसे जबरन लिखवाया गया है, या क्या दबाव उनके ऊपर बनाया गया है।
हम्म हम्म
वायु सुरक्षा की श्रेणी के बावजूद भी इतनी बड़ी दुर्घटना हो जाती है, कहीं ना कहीं वो जो वाई कैटेगरी की सुरक्षा उनको मिली है, क्या उनकी भी संलिप्तता थी?
हम्म हम्म
अब अनेकों सवाल इस पर खड़े हो रहे हैं।
हम्म स्वामी जी, आपका कहना है कि भाई ये लेटर में ये लिखा था आनंद गिरी का नाम, इस वजह से गिरफ्तारी हुई, हम भी ये बात कह रहे हैं।
बिल्कुल
लेकिन स्वामी जी मेरा ये कहना है आनंद गिरी किस तरह के इंसान थे, क्योंकि हमने देखा है कई बार वो विवादों में रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया का किस्से की हम बात करें जहां पर होटल में महिलाओं के साथ मारपीट में उनका नाम आया था, एक फ्लाइट में नाम आया था जहां पर उनके सामने जो है वो आ, जो है शराब का गिलास रखा हुआ था, फ्लाइट में वो बैठे हुए थे और ये आरोप उन पर लगे थे कि भाई ये पैसा जो है उड़ाया करते। आप हरिद्वार में रहते हैं, आनंद गिरी को लेकर हम समझना चाहते हैं किस तरह के वो संत हैं।
जी। आनंद गिरी का हरिद्वार से कोई नाता नहीं रहा, वो प्रयागराज ही रहे और इस दो हज़ार दस के कुंभ में अध्यक्ष जी के साथ ही उनका आना हुआ और उनका गुरु शिष्य का विवाद हुआ, जिसका पटक्षेप लखनऊ में हुआ, जिसकी मध्यस्थता किसी आई ए एस अधिकारी और किसी मंत्री के द्वारा की गई, वो सबको सर्वविदित है।
हम्म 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 हम्म
लेकिन एक आनंद गिरी अकेला इतने बड़ी संस्था के व्यक्ति जो एक अपने आप में संस्था थे, महंत जी की हत्या का षड्यंत्र रच देगा, मुझे नहीं लगता कि अकेले इसमें आनंद गिरी की संलिप्तता होगी।
हम्म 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 हम्म
ये बहुत बड़ा एक गेम प्लान है, पूर्व नियोजित षड्यंत्र है।
हम्म
इसका निश्चित रूप से खुलासा होने पर ही हम कुछ कह पाएंगे, क्योंकि एक आनंद गिरी अकेला इतना बड़ा षड्यंत्र रच देगा, मुझे नहीं लगता। आनंद गिरी इतने षड्यंत्रकारी, इतने बड़े योजनाकार होंगे, मैं इसको सहमत नहीं हूँ इस बात से।
हम्म। लेकिन आनंद गिरी दबाव तो बना सकते हैं, दबाव तो बना ही सकते थे,
नहीं, आनंद आनंद गिरी एक शिष्य है और मुझे लगता है
क्योंकि जब विवाद जब नहीं जब आ, स्वामी जी जब विवाद हमने देखा और ये विवाद दुनिया के सामने जग जाहिर आया, हमने ये भी देखा कि वो चरणों में गिर के उन्होंने माफी भी मांगी, लेकिन क्या हो सकता है कि ये तस्वीर हमने एक सामने देखी, लेकिन एक पीछे की तस्वीर हो जहां पर ये विवाद खत्म ना हो और पीछे एक विवाद चल रहा है जिसके बारे में शायद किसी को ना पता हो।
जी जी बिल्कुल निश्चित, ये इससे कोई इनकार नहीं किया जा सकता। जो आप बात कह रहे हैं कि जो पर्दे पर है उसके पर्दे के पीछे क्या हो रहा है, ये तो एक जांच का विषय है।
हम्म
वो किसको बात करते थे बहन जी, आनंद गिरी की कॉल डिटेल्स खंगाली जाए, स्वामी जी किसको बात करते थे, किसको उनको थ्रेट आती थी, या उनके इर्द गिर्द के लोग क्या षड्यंत्र रच रहे थे, ये तो एक जांच का विषय है।
हम्म हम्म
बाघम्बरी पीठ आ, कोई ऐसी सामान्य पीठ नहीं है, वो एक प्रतिष्ठित पीठ है और वहां कोई दो चार लोग रहते हैं या दो चार लोग आते होंगे, ऐसा भी संभव नहीं है, या एक दिन में षड्यंत्र रचा गया ऐसा भी नहीं है।
हम्म हम्म
ये एक मुझे लगता है पूर्ण नियोजित षड्यंत्र है जिसका पर्दाफाश होना बाकी है।
तो ये एक दिन में षड्यंत्र रचा नहीं गया, ये लंबे वक्त से तमाम चीजें चल रही थी। कुंवर जपेन साहब, सरकार में आप लंबे वक्त से तमाम चीजें चल रही थी, लेकिन किसी को जानकारी नहीं थी।
बिल्कुल
देखिए, यहाँ हमें
अब ये जांच जांच का विषय है।
हम्म कुंवर जपेन जी।
ये तो सरकार ये सरकार और जो जांच एजेंसीज हैं, जब उनको लगता है वो इतनी बड़ी संस्था के अध्यक्ष का विवाद चल रहा है, तो हमारी जांच एजेंसीज क्या कर रही थी?
हम्म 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 हम्म
और उनको जो वाई कैटेगरी की सुरक्षा दी थी, उसके बाद ये दुर्घटना हो जाती तो ये निश्चित रूप से प्रश्न चिन्ह सुरक्षा एजेंसियों पर भी लगता है।
हम्म बड़ी बात, बड़ी बात।
आज।
वाई कैटेगरी की सुरक्षा दी गई थी, उसके बावजूद भी इस तरह की बात हो जाए। कुंवर जी, मैं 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 एक बड़ी खबर इस वक्त दर्शकों को प्रयागराज से बताना चाह रहा हूं। प्रयागराज से इस वक्त की एक बड़ी खबर हम आपको बता दें, सूत्रों के हवाले से इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। पुलिस ने आभा तिवारी को हिरासत में लिया है। महंत नरेंद्र गिरी प्रकरण में हिरासत में लिया गया है। महंत नरेंद्र गिरी प्रकरण में हिरासत में लिया गया है। सूत्रों के हवाले से इस वक्त की बड़ी खबर, पुलिस ने आभा तिवारी को हिरासत में लिया है। महंत नरेंद्र गिरी प्रकरण में हिरासत में लिया गया है। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, इस पूरे घटनाक्रम से जुड़ी हुई, क्योंकि लगातार गिरफ्तारियां हो रही हैं, जांच आगे बढ़ रही है। जांच की आंच कहां तक पहुंचेगी ये बड़ा सवाल है। और आखिर ये ब्लैकमेलिंग का दबाव कौन बना रहा था, उससे बड़ा सवाल ये कि कौन था जो ब्लैकमेल कर रहा था महंत जी को। तो ये कई ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब की जरूरत है। फिलहाल पूरे मामले पर जांच की जा रही है और हम कह सकते हैं कि जल्द ही हो सकता है कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए और तस्वीर पूरी साफ हो जाए। तमाम संत समाज के लोग हमारे साथ लगातार जुड़े, जिन्होंने अपनी बात साफ तौर पर रखी कि भाई ये आत्महत्या नहीं है, ये हत्या है। लेकिन अगर आत्महत्या भी किसी दबाव में की जाए तो वो हत्या के समान होती है। बहुत बहुत शुक्रिया स्वामी जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया मदन गोपाल दास जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, कुंवर जपेन साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अनिल झा आपका बहुत बहुत शुक्रिया, तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और आज के मुद्दे में अपनी बात रखने के लिए। तो आ, साजिश है, ये हत्या है या फिर आत्महत्या, ये कई ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब हो सकता है कुछ ही दिनों में आपके सामने होंगे। आज का मुद्दे में इतना ही, बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।